आज हम पढ़ेंगे कला शिक्षा के यूनिट टू को। इससे पहले वाली वीडियो में हम इकाई एक यानी कि यूनिट वन कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम करेंगे यूनिट टू, जिसका नाम है कार्य अनुभव एवं कार्यक्रम योजना। तो इससे पहले हमने कला शिक्षा के बारे में पढ़ा था, सौंदर्य शास्त्र के बारे में पढ़ा था और भी बहुत सारी चीज़ें उसमें हमने पढ़ी थी। लेकिन आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो उससे थोड़ा सा डिफरेंट है। डिफरेंट इन द सेंस चीज़ तो वही है क्योंकि सब्जेक्ट तो वही है, लेकिन हम इसको थोड़ा अलग तरीके से पढ़ेंगे। इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं कार्य अनुभव, यानी कि कार्य को अनुभव करना। तो चलिए हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। इसमें जो हमारा पहला पॉइंट आता है वो है कला शिक्षा की योजना और संगठन, कला अनुभूति, जिसमें कि हम गतिविधि और समय सारणी को भी पढ़ेंगे। तो क्या होती है भाई कला अनुभूति यानी कि कला अनुभव? आप अनुभव का मतलब समझ रहे हैं, एक्सपीरियंस, इंग्लिश में art experience है ना। किसी काम को जब तक हम करते नहीं है ना, हमें एक्सपीरियंस नहीं मिलता, राइट। जैसे हम कोई भी काम जब तक करेंगे नहीं, हमें कैसे अनुभव होगा कि वो आसान है या मुश्किल है या कैसे करते हैं। और जब हम उस काम को करना चालू कर देते हैं और करते जाते हैं तो खुद ब खुद हम उस काम को करना सीख जाते हैं। तो उसी तरह से जो कला अनुभूति है वो भी बच्चों के अंदर आती है। ये क्या है, एक प्रक्रिया है जिसमें कला कार्य किया जाए, है ना। ये प्रोसेस की तरह होता है जिसके अंदर हम कला से रिलेटेड काम करते हैं। दूसरी बात, आपके जीवन को ये प्रभावित करता है। जब आप कला अनुभूति ले रहे होते हैं तो आपका जीवन भी इसमें प्रभावित हो रहा होता है। साथ ही जो आपके स्टूडेंट है या जो बच्चे हैं जो ये काम कर रहे हैं, उनका भी जीवन प्रभावित होता है। तीसरी बात, बहुआयामी अधिगम, कि अगर कला अनुभूति हो रही है बच्चे को, बच्चा खुद अपनी हाथों से चीजें बना रहा है या कुछ भी कर रहा है, तो कहीं ना कहीं उसका बहुआयामी अधिगम हो रहा है, यानी हर तरह से उसका विकास हो रहा है। कला कार्य की समझ उत्पन्न करना, है ना। जो कला है या जो आर्ट है उसको जब हम करते हैं या बच्चा करेगा तो उसके अंदर समझ अपने आप उत्पन्न हो जाएगी। जैसे कि क्या रंग भरना है, है ना। जब बच्चा जो है रंग भर रहा है तो उसे पता चल जाएगा कि आम के अंदर वो पीला रंग भरे और एप्पल के अंदर वो रेड कलर भरेगा। तो जब तक वो बच्चा करेगा नहीं ना, मान लो पहली बार उसने एप्पल की ड्राइंग बनाई तो उसको समझ में नहीं आ रहा कि वो ग्रीन भरे या रेड, तो मोस्टली रेड ही भरेगा ना, क्योंकि अगर उसने कर रखा होगा तो। तो उसी तरीके से बच्चे के अंदर कला कार्य की समझ उत्पन्न होती है कला अनुभूति से। कैसी संरचना होगी, है ना, कि आम का शेप कैसा होना चाहिए या फिर हार्ट का शेप कैसा होना चाहिए। वैसे तो जो हमारा हार्ट होता है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड संरचना होता है, लेकिन हम क्या करते हैं, सिंपल सा भी हार्ट बनाते हैं। तो इन सब चीज़ों की जानकारी ना बच्चे को तभी होती है जब वो कला अनुभूति करता है। क्या निष्पादन करना है ना, निष्पादन यानी प्रदर्शन करना, मतलब कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको वो सामने से परफॉर्म करके दिखाएगा और क्या आकार होना चाहिए किस चीज़ का, तो ये सारी ही चीज़ें उसे कला अनुभूति से आती हैं। एक लास्ट बात, अमूर्त विचारों को दृश्य देना। हाँ जी, ऐसे विचार जो कल्पनावादी हैं, जो दुनिया में है नहीं, वो उन्हें भी क्या दे देते हैं, दृश्य देना सीखते हैं। इसमें शामिल क्या क्या होता है, कला अनुभूति की जब हम बात करते हैं इसमें हम क्या क्या चीज़ों को शामिल करते हैं। संसार जिसमें हम रहते हैं यानी कि ये दुनिया, इससे रिलेटेड, इससे संबंधित कला, और लोग व अन्य जीव यानी कि हम सारे लोग और अन्य जीव हो गए, पेड़ हो गया, पशु पक्षी जानवर है ना, और क्रोकोडाइल डायनासोर जो इमेजिनेशन में है वो भी, स्वप्न चित्र और रहस्य है ना। इसके अलावा क्या है इस दुनिया में हम जो सपने देखते हैं या जो रहस्य होते हैं वो, तो इन सारी चीजों को हम कला अनुभूति में शामिल करते हैं। अब क्या है, शिक्षकों के लिए आम बात हो रही है कि शिक्षक जो है बच्चों के लिए कला अनुभूति हेतु गतिविधियों को आयोजित करेगा। हम जो शिक्षक हैं हम क्या करेंगे कि बच्चे कला अनुभूति कर सकें इसके लिए हम प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करेंगे, गतिविधियां करेंगे। अब ये थोड़ी ना हम बच्चे को रह देंगे जाओ कर लेना, जाओ आप पेंटिंग बना लेना, जब तक हम नहीं करेंगे, हम सामने से नहीं करवाएंगे, बैठ एक ग्रुप टीम वर्क नहीं होगा, बच्चा इंटरेस्ट नहीं लेगा। जिसमें क्या होता है, अभिभावक भी साथ देते हैं, कलाकार लोगों को भी बुलाया जाता है, कई बार स्कूलों में व्यवसायियों को आमंत्रित किया जा सकता है। तो इन सब चीजों से हम क्या कर सकते हैं, बच्चों को कला अनुभूति दे सकते हैं। अब आती है बात कि विद्यालय में समय सारणी में कला शिक्षा का स्थान, कि जो विद्यालय का टाइम टेबल होता है उसमें कला शिक्षा को कितना टाइम देना है और क्यों, है ना, और कितना ज़रूरी है ये बच्चों के लिए कला शिक्षा। जैसे अदर विषय होते हैं ना, गणित हो गया, मैथ हो गया, साइंस हो गया, तो ये तो बच्चा पढ़ेगा ही, लेकिन साथ ही साथ हमें art education भी पढ़ानी है। तो उसके लिए हम बच्चे को कितना टाइम दें, कितना टाइम टेबल में जो है क्या स्थान है हमारे कला शिक्षा का, तो वो हम पढ़ते हैं कि क्या होना चाहिए। सबसे पहले कि अधिकांश उच्च विद्यालयों से संबंधित है। हाँ जी, जब हम प्राइमरी लेवल की जब हम बात कर रहे होते हैं तो वहाँ पे कला शिक्षा को इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता है कि पूरा पीरियड एक घंटे का दे दिया जाए। तो जो प्रारंभिक विद्यालय होता है उसकी समय सारणी बहुत ही नमनीय होती है। क्यों? आप देखो कि जो हमारा उच्च विद्यालय उसकी छुट्टी भी देर से होती है ना, क्लास जल्दी शुरू होती है और देर से खत्म होती है, तो उनके पास ज़्यादा टाइम होता है, एक एक घंटे की क्लास हो सकती है। लेकिन जो प्राइमरी स्टेज होता है उसमें आप जानते हैं कि जल्दी ही छुट्टी हो जाती है, बच्चे छोटे होते हैं तो उनका स्कूल लेट से लगता है, है ना। तो इस वजह से टाइम टेबल में कला को फिट कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, टास्क हो जाता है।
सेकंड थिंग, कला का समय नियमित व लगातार होना चाहिए कि जो कला हमने दे दी है, कला एजुकेशन को दे दिया है, हमने पीरियड बना दिया, लेकिन क्या हो रहा है कि हम हफ्ते में एक बार क्लास ले रहे हैं कला की, तो निरंतरता नहीं रहेगी, बच्चे का इंटरेस्ट जो है वो जाता रहेगा। वो सोचेगा क्या है हफ्ते में एक बार, कई बार बच्चे को याद ही नहीं होगा, है ना, कि इस डे को जो है कला होती है। तो ये जो है ना नियमित और लगातार होनी चाहिए और प्रतिदिन कला को समय पाँच से दस मिनट देना ही देना है। प्रतिदिन यानी कि रोज, चाहे बच्चा इंग्लिश पढ़ रहा है चाहे बच्चा हिंदी पढ़ रहा है, हम उसको आर्ट के तरीके से पढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं हम पाँच दस मिनट आर्ट को दे ही रहे हैं। अन्य गतिविधियों के समान समय, जैसे बाकी की गतिविधियों को हम टाइम देते हैं बच्चों के लिए, जैसे फिजिकल हो गया, एक्सरसाइज हो गई, उसी तरीके से बच्चे को रोज हमें कला को भी टाइम देना है। समय वितरण की योजना से पहले ही हो जानी चाहिए। हाँ जी, कि जो समय है उसकी योजना हमें पहले ही बना लेनी है। मतलब पहले योजना प्लान कर लेने से बच्चे के सामने सारी चीजें जो होती हैं वो प्रॉपर होती हैं, है ना, पहले से ही डिसाइडेड होना चाहिए। कला द्वारा अन्य विषयों की समझ, जैसे मैंने पहले बताया, हिंदी हो गई, इंग्लिश हो गई, साइंस हो गया, मैथ हो गया, सबके अंदर हम क्या करेंगे, इलस्ट्रेशन, कला, चित्र और एक्सप्रेशन, इन सबको यूज करेंगे। आगे चलते टॉपिक है कला समेकित शिक्षा की अवधारणा, यानी कि art integrated learning. अब ये क्या होता है? अरे ये कुछ भी नहीं है, इतना इजी है। कला समेकित शिक्षा, आप समझो इस वर्ड को कि जो कला है वो शिक्षा के साथ क्या हो गई, समेकित यानी कि जुड़ गई है, इंटीग्रेट हो गई है। कैसे हो गई है आप ये खुद समझ लो, पहला पॉइंट ही समझ में आ जाएगा आपको कि अन्य विषयों के साथ कला का एकीकरण यानी कि जोड़ना। जैसा मैं ऊपर से बताते हुए आ रही हूँ आपको कि जो कला है, जो आर्ट है, उसको प्रत्येक सब्जेक्ट से जोड़ दिया गया है। चाहे आप मैथ पढ़ा रहे हो, चाहे आप साइंस पढ़ा रहे हो, चाहे आप ईवीएस पढ़ा रहे हैं। तो क्या हो गया है, आर्ट हम उसमें जोड़ते हैं। हम क्या करते हैं आर्ट्स में, ड्राइंग्स बनाते हैं, है ना, पिक्चर्स बनाते हैं, डांस करते हैं, गाना गा देते हैं। तो गाने को जो हम गाते हैं रिदम में, क्या हम पोयम नहीं गा सकते, है ना, गा सकते हैं ना। तो हमने क्या किया, आर्ट को वहां पोयम से जोड़ दिया। अब हमने ईवीएस पढ़ाया, उसमें हमने बड़ा सा चार्ट बना के दिखा दिया। अब चार्ट में इतनी सुंदर सुंदर ड्राइंग बना दी कि बच्चे आकर्षित हो गए, उन्होंने साइंस तो पढ़ ही लिया, साथ ही साथ हमने आर्ट अभी यूज वहां पे कर दिया और बच्चों ने भी आर्ट को सामने से देख लिया। तो इस तरीके से जो होता है आर्ट को हम अन्य विषयों के साथ जोड़ देते हैं या फिर इंटीग्रेट करते हैं। विभिन्न प्रकार की कलाएं, जैसे दृश्य कला। अब आजकल तो आप देख लो प्रोजेक्टर पे पढ़ाई की जा रही है, है ना। ऑनलाइन क्लासेस में क्या होता है या फिर स्मार्ट क्लासेस में क्या होता है, है ना, प्रोजेक्टर पे मतलब फिल्म, एक फिल्म या छोटी कहानी के माध्यम से जो है बच्चे को शिक्षा दी जा रही होती है।
प्रदर्शन कला हो गया, प्रदर्शन कला में क्या होता है, नाटक करके कोई नैतिक शिक्षा बच्चे को दी जाती है, है ना, कि हमें सच बोलना है, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, अच्छे काम करने चाहिए, बुरा करने वालों के साथ बुरा होता है, ऐसा हमें नाटक करके भी बच्चे को दिखा सकते हैं, मॉरल वैल्यू सिखा सकते हैं। अधिगम प्रक्रिया को रोचक और मजेदार बनाना, है ना। तो आर्ट को जब हम किसी सब्जेक्ट के साथ जोड़ देते हैं तो वो सब्जेक्ट बहुत ही रोचक और मजेदार हो जाता है। अमूर्त अवधारणा को स्पष्ट करना, यानी जो अमूर्त अवधारणा है जो हम दिखा नहीं सकते सामने से, हम आर्ट के माध्यम से उसको भी प्रस्तुत कर सकते हैं। कला के केंद्र में स-, अ, कला को केंद्र में रखकर, यानी कि हम आर्ट को हमेशा ध्यान में रखते हुए क्या पढ़ाएंगे, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और भाषा के जितने भी हमारे इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज है वो भी। तो कहीं ना कहीं हम सारे सब्जेक्ट के अंदर जो एक चीज है ना, जैसे मैं अगर एग्जाम्पल दूं, इस सब्जी आप कोई सी भी बना लो, नमक आपको सब में डालना है। तो ये एक तरह से हमारे लिए art education भी नमक का काम कर रहा है कि चाहे आप मटर पनीर बना रहे हो, चाहे आप आलू गोभी, नमक तो आपको डालना ही है। तो इस अब हम बात करते हैं हमारे, अ, इस यूनिट के लास्ट टॉपिक की, जो कि है कला अनुभूति के लिए स्थान और सामग्री। आप पहले ही यूनिट में पढ़ चुके हैं कि कला के अंदर दो तरह की कलाएं आती है, कौन-कौन सी, दृश्य कला और कला प्रदर्शन, यानी कि visual art और performing art. तो इन दोनों का हम अलग-अलग पढ़ेंगे कि दोनों के लिए स्थान क्या-क्या चाहिए और सामग्री क्या-क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम दृश्य कला को पढ़ते हैं, यानी visual art को पढ़ते हैं कि बच्चे की तरफ से क्या-क्या सामान होना चाहिए, सामग्री होनी चाहिए। स्थानीय स्तर पर कम लागत वाले सामान, अब बच्चा है वो तो कम लागत यानी कम पैसा ही खर्च कर सकता है ना, उसके पास ज्यादा पैसा नहीं है, तो वो फूल ले सकता है, पुस्तकें, पुरानी पत्रिकाएं, गुब्बारे एक्सेट्रा। बच्चा अपने लेवल पे ही काम करेगा ना, तो वो ये ये चीजें इकट्ठी कर सकता है। अब अभिभावकों की तरफ से क्या-क्या मिलेगा कि जो घर के लोग हैं वो घर से ही संग्रहित करेंगे, जैसे पुराने कपड़े हो गए, पुराने ऊन, पुराने कैलेंडर, पेपर, प्लेट, मोजे एक्सेट्रा। जो घर वाले हैं, जो फैमिली है उनकी, वो बच्चों को आर्ट के लिए सामग्री ये सारी दे सकते हैं। अब संग्रहालय की बात करें, जो हमारे म्यूजियम होते हैं वो बच्चों को क्या-क्या प्रोवाइड कर सकते हैं। पुराने पोस्ट कार्ड, पोस्टर्स, कैलेंडर, आप न्यूज़पेपर देख लो, पुरानी किताबें, पत्रिकाएं, है ना, तो ये सारी चीजें म्यूजियम भी प्रोवाइड कर सकता है। अब आते हैं समुदाय पे, तो जो हमारा समुदाय है या फिर हमारा जो सोसाइटी है वो क्या-क्या करेगा। जैसे कोई पेंटर है तो वो स्कूल में आके क्या करेगा, बच्चों को पेंटिंग सिखा सकता है, और अगर उसके पास ज़्यादा सामग्री उपलब्ध है तो वो बच्चों को वो प्रोवाइड भी करा सकता है। उसी तरीके से जो है कुम्हार हो सकता है, संगीतकार, वाद्य यंत्र, जो संगीतात्मक वाद्य यंत्र भी हैं, जैसे कुछ समुदाय होते हैं, मान लो एक ग्रुप है जो कि गाना गाता है, तो वो गाना गाना तो सिखाएगा ही बच्चों को, और हो सकता है कि वो अपने जो वाद्य यंत्र हैं, ड्रम वगैरह, वो भी बच्चों को देगा क्या करने के लिए कि वो सीखें उससे। तो हमारा समुदाय भी इसमें बहुत ही काम करता है।
एक अब एक बात और है, जो टेलीविज़न है, टेलीविज़न भी आजकल यूज़ कर सकते हैं हम सामग्री के तौर पर, क्योंकि हम क्या करते हैं, टीवी पर वीडियो या फिर ऑनलाइन क्लासेस भी चला देते हैं तो बच्चा वहाँ से भी चीज़ें सीखता है। ये तो थी सामग्री की बात। अब हम करते हैं स्थान की बात। कैसा स्थान होना होना चाहिए दृश्य कला के लिए, है ना, दृश्य visual art के लिए। आरामदेह स्थान होना चाहिए, बच्चा जो बैठेगा वो आराम से बैठे, पर्याप्त सतह यानी जगह की कमी नहीं होनी चाहिए, यानी ढिचड़ बिचड़ हो रही हो, बच्चा जो है ड्राइंग कर रहा है और कलर उसके किसी और के कलर में मिक्स हो रहे हैं जाके, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और प्रकाश हवादार होना चाहिए, फर्नीचर होने चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए। फर्नीचर इन द सेंस कि नुकीले फर्नीचर ना हो कि बच्चों को चोट लग जाए, क्योंकि प्राइमरी लेवल के बच्चे हैं ना, तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखना पड़ता है। और दृश्यात्मक दीवारें कि हम जिस रूम में बच्चे को बिठा रहे हैं, जिस भवन में बच्चा जो है दृश्य कला कर रहा है, वो रूम भी काफ़ी अट्रैक्टिव होना चाहिए, है ना, देखने में अच्छा होना चाहिए। तो ये हमने पढ़ा दृश्य कला। अब हम पढ़ लेते हैं कला प्रदर्शन यानी performing art. तो इसके लिए कौन कौन चीज़ों की जरूरत होती है, आपको इतना तो पता हो गया क्योंकि आपने फर्स्ट यूनिट में पढ़ लिया कि performing art होती क्या है। इन दोनों के बीच का जो अंतर है वो आपको पहले यूनिट में मैं करा चुकी हूँ। तो अभी हम कला प्रदर्शन की डेफिनेशन नहीं करेंगे, सिर्फ इसकी सामग्री और स्थान करेंगे जो कि इस यूनिट में है। तो सामग्री क्या क्या चाहिए, कला प्रदर्शन करना है आपको स्टेज पे जाके, तो फूल, पत्तियों और पंखों से आप आभूषण बना सकते हैं, है ना, फूलों से गहने बना सकते हैं ना, गले का हार या हाथों में पहन लिया और मांग का टीका बना लिया, है ना। और छोटी चूड़ियों से इयरिंग बना सकते हैं ना, छोटी छोटी जो चूड़ियाँ होती हैं बच्चों वाली, उससे आप कान में डाल के इयरिंग बना सकते हैं। कार्डबोर्ड, ग्लेस पेपर, बटन, इन चीज, ये बटर हो गया है, सॉरी, इसे आप कर लेंगे बटन। तो बटन से आप आभूषण वगैरह बना सकते हैं इन चीज़ों से। आपने देखा होगा कि जब सामने स्टेज पे डांस हो रहा है या नाटक हो रहा है तो वो इतनी भारी भारी ज्वेलरीज नहीं संभाल पाते, तो पेपर वगैरह की ज्वेलरी होगी तो वो इजीली संभाल लेंगे। संकेत माध्यम के लिए दुपट्टा यूज कर लिया, जैसे संकेत हो गया, मान लो हवा तेज चल रही है तो हम उड़ता हुआ दुपट्टा दिखा सकते हैं, तो पता चल जाएगा कि हवा जो है वो तेज चल रही है। ब्लॉक, चम्मच, पत्थर, बर्तनों के वाद्य यंत्र, है ना, चम्मच वगैरह से और बर्तनों से हम क्या कर सकते हैं, वाद्य यंत्र यानी कि ध्वनि और संगीत भी निकाल सकते हैं। साथ ही साथ पानी के ग्लास से हम जल तरंग निकाल सकते हैं, है ना, जब हम स्टेज पर काम कर रहे होते हैं। अब इसके लिए स्थान क्या चाहिए, अब जब आप स्टेज पर काम कर रहे हो तो आपको एक हॉल तो चाहिए ही चाहिए, है ना, एक बड़ा सा हॉल होना चाहिए अलग से, क्योंकि क्लासेस में तो ये हो नहीं सकता। चलो अब हर स्कूल में हॉल नहीं होता, हर जगह पे हॉल नहीं होता, तो क्या करेंगे, खाली स्थान ले लेंगे जहाँ से फर्नीचर को हटा दिया जाए। जैसे कि एक क्लास हो गई बड़ी सी, उसमें से हम डेस्क हटा देंगे तो वो रूम जो है खाली हो जाएगा। और तरीके से बैठना, मान लीजिए बच्चे हैं, ऑडियंस भी बिठाने हैं, तो हम बच्चों को जो है साइड में बिठाएंगे या फिर ऐसे गोला करके बिठाएंगे और बीच में हम अपना नाटक प्रस्तुत कर देंगे।
छत या अन्य स्थान को हम मंच बना सकते हैं जो थोड़ी ऊंची जगह होगी, और सीढ़ियाँ, गैलरी, वृक्ष वाली जो जगह होती है वहाँ पे बच्चों को यानी ऑडियंस को बिठा सकते हैं। जैसे सीढ़ियों पे बैठे बच्चे देख नहीं सकते, पहली सीढ़ी पे, दूसरी पे, तीसरी पे, है ना? तो इस तरीके से हम अरेंजमेंट कर सकते हैं। या फिर खेल का मैदान, अगर मौसम अच्छा हो, मान लीजिए बारिश वगैरह नहीं हो रही है या धूप बहुत तेज नहीं है, तो हम खेल के मैदान में भी अपना कला प्रदर्शन कर सकते हैं। तो ये था हमारा यूनिट टू। इसमें जो टॉपिक्स थे मैंने सारे क्लियर कर दिए हैं और पूरा यूनिट खत्म हो चुका है। अगर आपको कुछ भी ऐसा है जो छूट गया हो या आपको समझ में ना आया हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। यूनिट वैसे यूनिट टू जो है वो इसका पूरा कंप्लीट हो चुका है।